Hello everyone, welcome back to my new video. आज की वीडियो रहने वाली है हमारी, अगर आपके पास CDR files हैं, अगर आप इसको laser cutting मशीन्स के सॉफ्टवेयर में ले जाना चाह रहे हैं पर ले जा नहीं पा रहे हैं, सपोर्ट नहीं कर रही है फाइल CDR files, तो आपके लिए मैं एक तरीका और बता रहा हूँ, क्योंकि CDR files हमारी फॉर्मेट जो होता है वो सपोर्ट नहीं करता, वो खाली CorelDRAW का ही फॉर्मेट होता है। तो उसके लिए आप कटिंग या ENGRAVING करना चाहते हैं अपनी लेज़र सॉफ्टवेयर में, जैसे कि अगर हम कट मशीन का सॉफ्टवेयर दिखाएं तो जैसे कि ये सॉफ्टवेयर है, आप अगर इसके सॉफ्टवेयर में ले जाना चाह रहे हैं तो ले जा नहीं पा रहे हैं, तो सपोर्ट नहीं कर पा रहे हैं, मतलब कि जो फाइल है आपकी सपोर्ट नहीं कर पा रही है, तो आप कैसे कर सकते हैं। देखो जैसे यहाँ पे हमारा अभी आउटपुट खाली डायरेक्ट दिखाई दे रहा है, इंपोर्ट हमारा नहीं दिखाई दे रहा। तो हम एक बार पेन फेस पे जाके वापस से एक बार हम क्लिक कर देंगे तो इंपोर्ट का वापस से हमारे को शो हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि अभी थोड़ा लोडिंग कर रहा है, उसके बाद हमारा जो है इंपोर्ट का ऑप्शन है जो कि वहाँ पे शो करेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो ऐसे कुछ ग्लिचेस आते हैं सॉफ्टवेयर में, इनके लिए मैंने एक अलग सी वीडियोस भी बना रखी हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और प्रीवियस वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाके आप देख सकते हो या फिर हमारे चैनल पर जाके देख सकते हो, क्योंकि CO2 software की ये जो हमारे कट मशीन का सॉफ्टवेयर है, इसकी हमने training, tutorials, power settings, alignment कैसे ठीक करते हैं, अलाइनमेंट कैसे चेक करते हैं, तो सारे हमने वीडियोस अपने चैनल पर डाल रखे हैं, वो अपन चेक कर सकते हो, देख सकते हो। अब रही बात हमारी, जैसे कि ये CDR files हैं, ठीक है, इसको हमें ENGRAVING के लिए लेके जाना है अपने कट मशीन के सॉफ्टवेयर में, क्योंकि क्या होता है कि कट मशीन के सॉफ्टवेयर में हमें अब डिज़ाइंस अब प्रोवाइड नहीं हो रहे हैं, मतलब कि हमें दे, दे नहीं रहे हैं। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे हमारे कोई भी डिज़ाइंस नहीं है, खाली हमारे टेम्पलेट्स दे रखे हैं। अगर आप गोल्डन पैनल बना रहे हो या फिर कोई भी ENGRAVING कर रहे हो या फिर आप की चेन्स कटिंग के लिए की चेन्स बना रहे हो, तो वो कैसे आप ले जा सकते हो। इंपोर्ट करेंगे, यहाँ पे हमारी फाइल्स जो है इसको हमने डिलीट कर दिया। यहाँ पे आपको, आपको इंपोर्ट करना है फाइल, ठीक है। अब जैसे कि कोई CDR file होती है वो इंपोर्ट करते हैं तो नहीं शो होती, सपोर्ट नहीं करती। जैसे कि अगर आपको हम दिखाएं, जैसे कि हमारी, हमारा ये CDR files का हमने फॉर्मेट अपना मतलब फाइल ओपन किया, फोल्डर ओपन किया, तो वो हमें शो नहीं हो रही। अगर हम ऑल फाइल्स कर देंगे तो हमारे को यहाँ पे शो होने लगेगी। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे हमारे को शो होने लग पड़ी, ठीक है। तो अगर आप इंपोर्ट करते हो, ये फाइल आप ओपन करते हो तो हमारी ये नहीं होएगी। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे ओपन नहीं होएगी। अगर हम कोई और फाइल हम यहाँ पे कोई और फॉर्मेट में चेंज करके तो यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे तो वो आपकी ओपन हो जाएगी। जैसे कि आपको मैं एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा, यहाँ पे ऑल फाइल्स की जगह आपको यहाँ पे supported all supported images files जो दिखा रहा है वो जो सपोर्ट फोल्डर है, मतलब कि जो सपोर्ट फॉर्मेट है सॉरी, तो वो आपको यहाँ पे शो कर देगा। एम डी आर आपका सॉफ्टवेयर जो फॉर्मेट है वो ले लेगा, एम एम डी फोल्डर जो फॉर्मेट है वो ले लेगा, डी डी डब्ल्यू जी है फॉर्मेट, डी एक्स है format, D S T, P L T, A I, B M P, ये सारे फॉर्मेट्स आपको ले लेगा। मतलब कि सिस्टम जो आपका सॉफ्टवेयर है ये सपोर्ट कर लेगा, लेकिन CDR फाइल है, CDR फाइल सपोर्ट नहीं करेगा हमारे पास। लेकिन CDR files हैं, CDR files के लिए हमारे पास CorelDRAW अवेलेबल होना चाहिए, चाहे वो कोई सा भी वर्जन हो, ठीक है। CorelDRAW डाउनलोड करना है तो वो आप क्रोम से कर सकते हो, उसका मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। आप खाली डिस्क्रिप्शन में आपको क्लिक करना है तो आप वहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा आपका एक्स सेवन का। जैसे कि अब कोई भी एक हमें ENGRAVING के लिए फ़ाइल चाहिए, जैसे कि मान लीजिए ये चाहिए, या फिर हमें एक्स वाई जेड हमें ये चाहिए, ठीक है। मान लीजिए हमें ये चाहिए क्योंकि इसमें हैवी थोड़ा सा वर्क है, देख सकते हो आप, ठीक है, इसमें हैवी वर्क है तो हमें ये चाहिए। अब इसको हम क्या करेंगे, अनग्रुप करेंगे, क्योंकि ये एक भी हम फाइल ओपन करते हैं, इंपोर्ट करते हैं यहाँ पे, तो वो हमें ग्रुप में होती है। अब जैसे कि हमने अनग्रुप किया, जैसे कि अभी हमारा सिस्टमेटिक जो है हमारा ये एक दो तीन चार अलग अलग करके ग्रुप अनग्रुप हो रहा है। अब जैसे कि हमने अब अनग्रुप किया तो हमारा हो गया, ठीक है। अब हमने ये साइड में रख दिया। इसको हमने क्या किया, कंबाइन करना है कंबाइन कर दो, वेल्ड करना है वेल्ड कर दो। अगर हमने जैसे कि हमने बैक कर दिया, एक बार अंडू कर दिया, अगर हम इसको कंबाइन करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हो तो ये हमारा पूरा एक ही कलर हो गया, ठीक है। क्योंकि हमें खाली ENGRAVING करना है तो हमने इस तरीके से पूरा ब्लैक कर दिया, या फिर हमने आउटलाइन या फिर कोई कर दिया, ठीक है। अभी फ़िलहाल के लिए क्योंकि हमें ENGRAVING के लिए ही लेके जाना है तो हमने ENGRAVING के लिए हमने इस तरीके से कर दिया। अब हमें export करना है। export यहाँ पे कंट्रोल प्लस ई दबा के भी export कर सकते हो, और यहाँ पे आप जाके भी अपना export कर सकते हो, एक फ़ाइल में आपका जाके भी export कर सकते हो, ठीक है। तो जैसे export करेंगे, यहाँ पे मैंने एक एक्स वाई जेड फोल्डर बना दिया है, तो इसको हम फॉर्मेट में हमने जैसे आपने आपको मैंने अभी दिखाया था कि कौन-कौन सा फॉर्मेट आपका जो सपोर्ट करेगा वो यहाँ पे आपको दिखा रहा था पीएलटी, तो हम पीएलटी में ले लेंगे। पीएलटी में ज़्यादातर हमें पीएलटी में इसलिए लेना चाहिए क्योंकि यहाँ पे वो कटिंग फाइल सपोर्ट होती है, तो इसमें हम यहाँ पे जाके हम कलर ऑटोमेटिक भर सकते हैं। अब यहाँ पे हमने पीएलटी ले लिया, जैसे कि आप देख सकते हो ये पीएलटी आपका आएगा कहाँ पे। अगर हमारा क्लियरली इस तरीके से होता है तो हमारा एच पी जी एल करके आएगा, एच पी जी एल करके आएगा, फिर प्लोटर फाइल लिखा आएगा। तो हमने यहाँ पे कर दिया। अब सिलेक्टेड ओनली करना है हमने, और फर्स्ट सेकंड थर्ड डालना है बस हमने खाली, ठीक है। export कर दिया हमने, ओके करना है आपने। तो हमने खाली जो सिलेक्ट किया था वही हमारा आएगा। हाँ। उसके बाद हमने क्या करना है, अपने सॉफ्टवेयर में जाना है, यहाँ पे इंपोर्ट करना है वापस। जैसे एक्स वाई जेड हमने फोल्डर अपना ओपन कर लिया है, जैसा कि देख सकते हो वन टू थ्री हमारे फाइल देख सकते हो आप, यहाँ पे ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद आपको देखो यहाँ पे हमारा इंग्रेविंग का दिखा रहा है। अगर हमारा जो कटिंग फाइल है वैसे हम दिखाते देते हैं आपको, ये हमारी मिरर हो गई। अब इसको हमने मिरर कर लिया तो हमारी ये सीधी हो गई फाइल। अब इसके अंदर हम ब्लैक कलर कर लेंगे, लेफ़्ट क्लिक करके ब्लैक कलर कर लिया, राइट क्लिक करके हमने आउटलाइन हटा दी, जैसा कि ये हमारी आ गई है। जैसे कि आप देख सकते हो ये इंग्रेविंग के लिए फ़ाइल आ गई है। अब इसी को अगर आपको कटिंग करना है तो वो आप अपने हिसाब से कटिंग भी कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि ये इसमें कटिंग हमारी स्मूथनेस नहीं आएगी तो आपको मैं दिखा देता हूँ एक बार जूम इन करके। तो इसके अंदर आप देख सकते हो बिल्कुल भी हमने बहुत ज़्यादा ही जूम इन कर लिया। तो जैसे आपकी पीएलटी में नहीं आता आपका, मतलब फिनिशिंग आती है पीएलटी में। अगर कोई और फॉर्मेट में आप लेके जाते हो डीएक्सएफ में या फिर बीएमपी में या फिर अपना एक्स वाई जेड कोई भी अदर फॉर्मेट में लेके जाते हो तो उसमें आपकी जो कटिंग की है क्वालिटी वो बहुत कम आएगी, उसमें जिगजैग शो करेंगे। अब रही बात हमारी पीएलटी में भी हम कटिंग फाइल सेव कर सकते हैं। अगर आपको बी पीएलटी में आइटम नहीं आ रही, ऑब्जेक्ट हमारा कोई भी एक दो या ऑब्जेक्ट हमारा शो नहीं कर रहे हैं, तो हम एक काम और कर सकते हैं, बीएमपी में सेव कर सकते हैं। बीएमपी खाली इंग्रेविंग के लिए ही रहेगी। अब जैसे कि हम यहाँ पे वापस से एक बार आते हैं, तो अगर हम क्वालिटी लेकिन लो हो जाएगी, ठीक है। अब जैसे कि क्वालिटी हम दिखा देते हैं, पहले हम इसकी क्वालिटी अभी हमारी ओरिजिनल है, export करते हैं बीएमपी में, बिटमैप में, विंडोज़ बिटमैप वन टू थ्री फोर, ठीक है। सिलेक्टेड ओनली कर लिया हमने, export करा। जैसे कि देख सकते हो अभी हमारी ओरिजिनल क्वालिटी हमारी ये है, ठीक है। इसको मैंने ओके कर दिया। तो यहाँ पे हमने वापस से एक बार हमने फाइल इंपोर्ट किया, तो यहाँ पे हमारा ये आ गया one two three four B M P वाला। बी एम पी देखो सपोर्ट कर रहा है, और जे पी जी हमारा कभी कभार नहीं सपोर्ट करता, तो वो आप बी एम पी में भी ले सकते हो। अब one two three P L T का है, ठीक है। मैं दोनों आपके लिए दोनों फॉर्मेट हमने कर लिया। अब मैं फ़र्क दिखाता हूँ आपको। ये हमारा रेड कलर कर लेते हैं हम पी एल टी वाला, सॉरी ब्लू कर लिया, ठीक है। इसमें हम दिखा देते हैं आपको, ये आपका रहेगा कौन सा, बीएमपी का, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पे डॉटेड डॉटेड शो हो रहा है। लेकिन अगर आप यही फाइल आप पीएलटी में करते हो तो इसमें आप देख सकते हो ब्लैक कलर किया आपने तो यहाँ पे आपका कुछ शो नहीं होएगा। ये लाइन आ रही है क्योंकि आपने वहाँ पे कंबाइन कर रखा था। यहाँ पे अगर हम वेल्ड कर देंगे तो वेल्ड हो जाएगा पूरा, उस लाइन की वजह से आ रहा है। जैसे कि देख सकते हो फिनिशिंग दोनों में कलर चेंजेस है। तो यही क्वालिटी होता है बीएमपी और फ़र्क होता है बीएमपी और पीएलटी फॉर्मेट में। अगर कुछ भी अगर आप पीएलटी में लेके जा रहे हो तो फिनिशिंग, कटिंग और engRAVING के लिए दोनों ही बेस्ट रहेगी। यही वीडियो हमारी इसी के लिए थी। मेन पर्पस हमारा यही था कि आप कैसे CDR फाइल को, मेन पर्पस हमारा यही था कि आपको हम बताना चाह रहे थे कि कैसे आप CDR फाइल को engRAVING और कटिंग के लिए कैसे सॉफ्टवेयर में आप ले जा सकते हो, तो वो आज हमने बता दिया है। इसकी हमने एक और वीडियो बना रखी है, वो भी आप देख सकते हो ताकि आपको पूरा क्लियर आपको समझ आ जाए, ठीक है। तो अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली नई वीडियो पे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो हम मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching our video.